हेलो दोस्तों, अगला सप्ताह OCTOBER 31 से NOVEMBER 5 नया महीना भी शुरू हो रहा है। क्या बड़ी इवेंट्स हो रही है बात करेंगे, रिजल्ट्स आएँगे, dividend आएगा, कुछ कंपनियाँ buyback लाने वाली है, कुछ कंपनियाँ आईपीओ लाने वाली है और बहुत सारे मैक्रो इवेंट्स भी होने वाले हैं जिनके बारे में हमको आपको बिल्कुल जानना चाहिए। सबसे पहली इवेंट OCTOBER 31 को क्या हो रही है, कुछ रिजल्ट्स आने वाले हैं, जैसे motherson sumi के quarter 2 के रिजल्ट्स आएँगे, सुप्रीम इंडस्ट्रीज के रिजल्ट आएँगे और कंपनी dividend का भी अनाउंसमेंट करेगी। tata steel के रिजल्ट्स आने वाले हैं, bharti airtel जो टेलीकम्युनिकेशन की कंपनी है उनके रिजल्ट्स, फिर larsen and toubro जो कि बहुत बड़ा प्लेयर है इंफ्रास्ट्रक्चर में। NOVEMBER के महीने की शुरुआत होगी बड़े नंबर्स के साथ, बड़े रिजल्ट्स के साथ। तो max healthcare के रिजल्ट्स आएँगे। nykaa जो स्टॉक अभी बहुत प्रेशर में है और NOVEMBER के महीने में कुछ लॉक इन भी खुलने वाले हैं तो और प्रेशर में रहने की संभावना भी है, तो nykaa के रिजल्ट्स आएँगे। क्या ये कुछ इक्वेशन चेंज कर सकते हैं वो देखा जाएगा बिल्कुल। फिर Punjab National Bank, Sun Pharma बहुत ही अच्छा मूवमेंट दिखाया है उन्होंने फार्मा सेक्टर में, कैसे रिजल्ट्स आ रहे हैं बिल्कुल देखा जाएगा। उसके बाद tech Mahindra, tech Mahindra के रिजल्ट्स और dividend भी tech mahindra का आएगा। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ है, वो भी आप चेक कर सकते हैं, मैंने कार्ड में लिंक दी हुई है। फिर यूपीएल के रिजल्ट्स आने वाले हैं और धानुका एग्रीटेक कंपनी के रिजल्ट्स और buyback दोनों ही आने वाले हैं 1 NOVEMBER को। फिर 2 NOVEMBER को क्या इवेंट है, महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के रिजल्ट्स हैं, फिर Procter and Gamble health care, redington, फिर डालमिया भारत के भी रिजल्ट्स हैं और डालमिया भारत की तरफ से dividend का भी अनाउंसमेंट होगा। फिर त्रिवेणी टर्बाइन, यहाँ पर म्यूचुअल फंड्स और एफ आई आईज ने बहुत एंट्री की थी, प्रोमोटर ने थोड़ी स्टेक सेल किया था पिछले महीने में, यहाँ पर रिजल्ट्स buyback दोनों ही आने वाला है। फिर 3 NOVEMBER को कौन से रिजल्ट्स हैं, देखिए अमारा राजा रिजल्ट्स और dividend दोनों आने वाले हैं। फिर एचडीएफसी बहुत ज़्यादा स्टॉक फोकस में है और अगले एक साल भी फोकस में रहेगा क्योंकि जो एचडीएफसी बैंक है उसके साथ एचडीएफसी का मर्जर होगा। तो 3 NOVEMBER को रिजल्ट्स आएँगे, हमको पता चलेगा किस हिसाब से बिजनेस हो रहा है। उसके बाद हीरो मोटोकॉर्प के रिजल्ट आएँगे, फिर एसआरएफ के रिजल्ट और हिंदुस्तान पेट्रोलियम के भी रिजल्ट आएँगे। दोस्तों बहुत सारे नाम मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं किसी नाम पर मैं प्रीव्यू करूँ तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उस पर प्रीव्यू भी कर दूँगा। फिर 4 NOVEMBER को कौन से रिजल्ट्स हैं, कैम्प्स की तरफ से रिजल्ट आ रहा है दोस्तों, सिप्ला फार्मा कंपनी एक और, फिर मैरिको का रिजल्ट है, टीवीएस मोटर्स, टाइटन और गेल इंडिया की तरफ से भी रिजल्ट 4 NOVEMBER को आ रहे हैं। 5 NOVEMBER को कौन से रिजल्ट्स हैं, पावर ग्रिड की तरफ से रिजल्ट है और पावर ग्रिड चूँकि एक स्ट्रॉन्ग dividend स्टॉक बन रहा है पिछले कुछ सालों से, पिछले साल बहुत अच्छा 14 रुपए से भी ऊपर का उन्होंने dividend दिया था, तो अभी dividend की शुरुआत हो रही है, तो पावर ग्रिड का dividend बिल्कुल देखा जाएगा।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, दोस्तों मैंने बहुत वीडियोस बनाए हैं पिछले कुछ सालों में जहां पर मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का किस हिसाब से जो लॉन्ग टर्म फंडामेंटल इन्वेस्टर जो चैनल के साथ जुड़े हुए हैं बिल्कुल जानते हैं कि किस हिसाब से फंडामेंटली चेंज हुई है कंपनी पिछले कुछ सालों में, जहां लॉस से प्रॉफिट की तरफ आई है, तो बहुत ही एवेटेड रिजल्ट होने वाला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। फिर बैंक ऑफ बड़ौदा, एक और जो कंपनी है जो थोड़ा टर्न अराउंड कर रही है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा के भी रिजल्ट पाँच नवंबर को आने वाले हैं। साथ साथ कुछ आईपीओज भी आने वाले हैं। अगेन इन चार आईपीओ में से किस पर आप फोकस रखना चाहेंगे जरूर बताइएगा। कुछ के जो जीएमपी है थोड़े मजबूत भी बता रहे हैं, जैसे अभी डीसीएस सिस्टम जो है OCTOBER 31 से नवंबर टू आईपीओ आने वाला है, जिसका अभी ठीक ठाक जीएमपी भी बोल रहा है। फिर फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस दो से चार नवंबर है। फिर बीकाजी फूड्स जो प्रोडक्ट्स हैं, मुझे उम्मीद है आप भी घर में यूज़ करते होंगे, बीकाजी बड़े ब्रांड्स हैं, बड़े ब्रांड एम्बेसडर्स भी हैं इनके साथ जुड़े हुए। तीन से सात नवंबर है, थोड़ा बहुत अच्छा खासा जीएमपी भी अभी फिलहाल बता रहा है। फिर ग्लोबल हेल्थ तीन से सात नवंबर इनका भी आईपीओ आने वाला है। तो ज़रूर बताइएगा कोई एक नाम जिस पर आप चाहते हैं कि मैं रिव्यू करूं। अब अगले सप्ताह कुछ मैक्रो इवेंट्स होने वाली है जो सिर्फ अगला सप्ताह ही नहीं, अगले कुछ महीनों का मार्केट का डायरेक्शन तय कर सकती है। जैसे नवंबर एक को जो रिजल्ट्स हैं, ऑटो जो कंपनियां हैं उनके सेल्स के नंबर आएंगे, तो ऑटो कंपनियों के अच्छे सेल्स के नंबर आएंगे ऐसा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि OCTOBER महीना पूरा फेस्टिवल का महीना था, तो यहाँ पर ऑटोमोबाइल के कैसे सेल्स फिगर्स बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं, पता चलेगा। फिर ये एक बहुत बड़ी इवेंट है फेड की मीटिंग, जहां पर एक्सपेक्टेड है कि फेड की फेड की तरफ से इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जा सकते हैं। यहाँ पर कुछ अगर एग्रेसिव नंबर्स आते हैं तो हो सकता है रिसेशन जैसी भी संभावना हो सकती है, या फिर पॉजिटिव भी हो सकता है, तो हमको अभी नहीं पता। ये एक बहुत बड़ी एक इवेंट होने वाली है जो अगले कुछ महीनों तक मार्केट पर बिल्कुल हावी रहेगी। तो फेड का नंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आरबीआई फेड की मीटिंग के बाद आरबीआई की भी मीटिंग है और यूके की भी जो इंटरेस्ट रेट है उनकी भी तीन नवंबर को मीटिंग है। तो ये कुछ इवेंट्स हैं जो मैक्रो इवेंट्स हैं जो इन्वेस्टर्स को बिल्कुल ध्यान में रखना चाहिए। मैं बिल्कुल फेड की मीटिंग को फोकस में रखूंगा और आरबीआई की भी जो नवंबर तीन की मीटिंग है उसको फोकस में रखूंगा, जहां पर रेट बढ़ने के पूरे आसार दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों हमने बहुत डिस्कस किया है, कुछ रिजल्ट्स, कुछ डिविडेंड्स, कुछ बाईबैक्स, कुछ आईपीओज, मैक्रो इवेंट्स, किस पर आपकी नज़र है जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। धन्यवाद आपके समय के लिए। थैंक यू दोस्तों।